दोस्तों कोई भी कुट्ता सुसू करते समय अपनी एक टांग को उपर क्यों उठाता है? कुट्ता टांग उठाकर ही क्यों पेसाब करते हैं? ऐसा कहा जाता है कि दुनिया का सबसे अफ़ाधार जीव कोई है तो वो एक ही है डौग या कुट्ता कुत्टे को पालना आपकी खुशियों को बढ़ाता है ये बात भैज्यानिक ने रिसर्च करके ही साबित की है घर ये बात है तो कुत्टों के कई महत्व को आप जानते हैं कुत्टा टांग उठाकर क्यों पेसाब करते हैं आपने अक्सर देखा होगा कि कुट्टों को इस तरह से लेकिन उसका कारण आज हम बताते हैं तरसल कुट्टे दीवार, गाड़ी के टायर और खंबो पर टांग उठाकर पेसाब करते हैं उसका एक सामाजिक और वैज्यानिक कारण है कुट्टा टांग उठाकर ही क्यों पेस करते हैं कुट्टे का टांग उठी करके पेसाब करने की वज़ा है वो एक कुट्टे की नाक के समानतर अपनी गंद छोड़ते हैं ताकि उनको आसाने से उसकुट्टे की गंद आ जाए अपने इस अनोखी क्रिया के पेछे उनका मक्सद यही होता है कि दूसरे कुट्टों के लिए उनकी नाक की उचाए पर ही पेसाब की गंद छोड़े इसलिए कुट्टे एक सही उचाए पर ही यह करते हैं हालांकि इसके पीछे उनका एक और कारण होता है जब कुट्टे कहीं चले जाते हैं या कहीं घूमने चले जाते हैं तो उनको उनकी गंद से अपने घर क पता चल जाता है ये कुट्टे की पहचान करने का अनोखा तरीका है इसलिए कुट्टे जब भी आपके साथ घूमने जाते हैं तो वो पूरे रास्ते भर इसी तरह से बनाते चले जाते हैं कुट्टा टांग उठाकर ही क्यों पेसाब करते हैं जब आप अच्छे से समझी होंगे कि कुट्टे द्वारा कहें पर टांग उठाकर पेसाब करना उसका एक अनोखा काम है कोई हरकत नहीं है बलकि उसका ये जन्मजात प्रतिभाया है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अगर लाइक ना किया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और फ्रेंड्स अग अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते अगले वीडियो में कुछने इंट्रेस्टिंग फैक्ट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों